सेल उडारियां की बात करें तो यहाँ पर आस्मा जो है वो मुश्किल में फस चुकी है लेकिन अर्मान आकर आस्मा को बचा लेगा इधर आल्या को जब से बात मालूम पड़ी है कि आस्मा अपनी फैमिली आगे बढ़ाना चाहती है तब से वो उसके पीछे एक बार फिर से पड़ी हुई है उसकी जान लेने के लिए यहाँ पर अब वो जायत को अपना हतियात बनाती है यहाँ पर जायत जो है वो देखता है कि अर्मान जो है वो हाथी के कपड़े पहने हुए है और फिर जो कपड़े होता है वो आस्मा पहन लेती है अब जायत को ऐसा लगता है क उस हाथी के कपड़े के नीचे अर्मान है और इधर आलिया जो है वो जैद से कहती है कि जिसने आपके पापा को मारा और जिसने आपके मम्मी की भी जान लेने की कोशिस की आप उसको कैसे छोड़ सकते हो तुम जाकर उसे हर्ट कर सकते हो इधर च्छत पर आस्मा थी वो हाथी के कपड़े में तब ही यहाँ पर जैद आता है और धक्का दे रेता है आस्मा को आस्मा सीधे नीचे रेलिंगों से नीचे गिरती है आपको बताते चले कि अब जैद कि इस बिहेवियर को अर्मान बरदाश नहीं करेगा तो वहीं आस्मा यह जानने की कोशिस करेगी कि आखिर जैद ऐसा कर क्यों रहा है